बिहार शिक्षक बहाली 2019 में CTET पास और फेल अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। 2011 के नोटिफिकेशन के अनुसार अभ्यर्थी ये सोच रहे थे कि CTET में फेल अभ्यर्थियों को भी बिहार में आरक्षण का लाभ मिलेगा, पर शिक्षा विभाग ने अधिसूचना जारी की है और इस अधिसूचना के हिसाब से इस अधिसूचना के हिसाब से बिहार में आरक्षण का लाभ एससी, एसटी और विकलांग अभ्यर्थियों को जो मिलता था और 50 प्रतिशत अंक पाने पर बिहार टीईटी में वो सफल माने जाते थे और CTET में उन्हें 55 प्रतिशत अंक लाना है। ऐसे अभ्यर्थियों को बड़ा झटका लगा है। जनरल के महिला अभ्यर्थियों को भी बड़ा झटका लगा है, क्योंकि जनरल महिला अभ्यर्थियों को बिहार में 55 प्रतिशत अंक लाना है, पर CTET में उन्हें 60 प्रतिशत अंक लाना है। ऐसे में ये अधिसूचना एक बड़ा झटका है ऐसे अभ्यर्थियों को जो आरक्षण का लाभ चाहते थे और उनका कहना था कि बिहार में 50 और 55 प्रतिशत के आरक्षण पर उन्हें बहाली मिलनी चाहिए, पर इस अधिसूचना में साफ किया गया है कि अगर वो CTET में उत्तीर्ण है तभी उनको आरक्षण का लाभ मिलेगा और उन्हें बहाली में मौका मिलेगा। ऐसे में पूरी बात हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि 2011 में अभ्यर्थियों का कहना है कि जो लोग फेल थे उन अभ्यर्थियों को भी आरक्षण का लाभ मिला था, पर 2019 बिहार शिक्षक बहाली में अब ये साफ कर दिया गया है कि जो भी अभ्यर्थी पास हैं सिर्फ उन्हीं को मौका मिलेगा। बिहार शिक्षक बहाली CTET पास अभ्यर्थी जो पास है उन्हें ही मिलेगा बहाली में मौका। एससी, एसटी और महिला अभ्यर्थी को जो आरक्षण का लाभ बिहार में मिलता था वो लाभ अब CTET पास होने पर ही उन्हें मिलेगा। CTET में अगर फेल हैं तो उन्हें किसी प्रकार का कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। आपके स्क्रीन पर पूरी अधिसूचना हम आपको पढ़कर सुनाते हैं और बताते भी हैं कि 2019 ग्यारह बिरानवे ये लेटर नंबर है, बिहार शिक्षा विभाग का ये लेटर है, आप देख सकते हैं। डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह, भारत प्रशासनिक सेवा से निदेशक प्राथमिक शिक्षा सेवा में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना। विषय बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त संबंधित है। लिखा है नियोजन हेतु न्यूनतम योग्यता आदि के संबंध में स्पष्टीकरण। प्रसंग विभागीय अधिसूचना संख्या आठ सौ चौंसठ दिनांक पाँच सात दो हज़ार उन्नीस एवं अधिसूचना संख्या दस सौ छियानवे दिनांक बाईस आठ दो हज़ार उन्नीस। महाशय उपयुक्त विषय।
प्रासंगिक पत्र के क्रम में सूचित करना है कि वर्ष 2019-20 में पंचायत प्रारंभिक शिक्षक एवं नगर प्रारंभिक शिक्षकों के नियोजन हेतु कतिपय बिंदुओं पर स्पष्टीकरण एवं दिशा निर्देश दिया जाना आवश्यक है, जो निम्नलिखित है। केंद्र स्तर पर शिक्षक पात्रता परीक्षा नई दिल्ली द्वारा सीबीएसई द्वारा ली जाती है, जिसके तहत न्यूनतम 60 प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित करते हुए प्रावधान है कि राज्य सरकार अपने आरक्षण नीति के अनुरूप उक्त न्यूनतम निर्धारित अंकों को आरक्षित कोटि के अभ्यर्थियों के लिए आवश्यकता अनुसार कम कर सकती है। तदालोक में विभागीय पत्रांक सात सौ अड़तालीस दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार बारह द्वारा बिहार राज्य अंतर्गत शिक्षक पात्रता परीक्षा के उत्तीर्णता हेतु राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद के निर्धारित मापदंड के अनुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला एवं दिव्यांग कोटि के उम्मीदवारों के लिए पचपन प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। पूर्व में सरकार के स्तर पर लिए गए निर्णय के अनुसार ही वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में शिक्षक नियोजन हेतु यह छूट CTET उत्तीर्ण कोटि के उम्मीदवारों पर लागू होगी। वर्ष 2019-20 में शिक्षक नियोजन हेतु अभ्यर्थी के शैक्षिक प्रशिक्षण अर्हता की तिथि के संबंध में स्पष्ट करना है कि शिक्षक नियोजन हेतु आवेदन पत्र देने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी के लिए शैक्षणिक प्रशिक्षण परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। शिक्षक नियोजन हेतु पूर्व में प्रेषित आवेदन पत्र के कतिपय संशोधन किया गया है। संशोधित आवेदन पत्र का विहित प्रपत्र संलग्न है। आप देख सकते हैं रंजीत कुमार सिंह निदेशक प्राथमिक शिक्षा, उनका दस्तखत भी है। और अब ये साफ हो गया है कि जो लोग CTET में पास है उन्हीं को शिक्षा विभाग बिहार शिक्षक बहाली में मौका देगा। ऐसे में महिला अभ्यर्थी जो बिहार में पचपन प्रतिशत पर पास हो जाती थी जनरल की, उनको भी बड़ा झटका है। साथ में एस सी एस टी अभ्यर्थी जो पचास प्रतिशत पर पास हो जाते थे और बिहार शिक्षक बहाली में शिक्षक बनने का सपना देख रहे थे, बड़ा झटका है। CTET में अगर फेल हैं तो उनको फेल माना जाएगा। शिक्षा सुधार रोजगार हर कदम आपके साथ। आगे की जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।